अटल बिहारी रत्न से सम्मानित किया गया। बहुत प्रतिभाएं उत्तर प्रदेश में हैं, लेकिन संसाधनों की कमी, सही प्लेटफॉर्म ना मिलना कहीं ना कहीं पीछे, तो सरकार किस तरह से प्रयास करी उनको संसाधन मुहैया कराया जाए।
शाहजहांपुर में माननीय वित्त मंत्री आदरणीय सुरेश खन्ना जी के आमंत्रण पर मुझे यहाँ आने का अवसर मिला। उनके सहित सभी जिले के जनप्रतिनिधियों का, माननीय सांसदगण का, माननीय विधायकगण का, उनका स्वयं का मुझे बहुत स्नेह मिला, जनता का बहुत स्नेह मिला, उसके लिए मैं बहुत ही धन्यवाद करता हूँ। माननीय खन्ना जी के इनिशिएटिव से जैसा कि मुझे समझ में आया है, आज 27वां ये कार्यक्रम है जिसमें शाहजहांपुर के रत्नों को सम्मानित किया जाता है। इस बार एक महिका खन्ना जी को सम्मानित किया गया है, जिनको जो बहुत ही अभी युवा खिलाड़ी हैं, अभी 2007 की जन्मी हुई हैं, 16 साल 17 साल भी अभी उनको पूरा नहीं हुआ है, फिर भी उन्होंने प्रदेश स्तर पे, राष्ट्रीय स्तर पे अपनी पहचान बनाई है। मैं उनके उज्जवल भविष्य की कामना करता हूं और इस प्रकार के रत्नों को सम्मानित करने की जो परंपरा माननीय खन्ना जी ने डाली है, उसके लिए मैं उनको बहुत ही साधुवाद देता हूं, बहुत बहुत अभिनंदन करता हूं, उनकी कमेटी के लोगों को भी अभिनंदन करता हूं और यहाँ की जनता को भी अभिनंदन करता हूं कि माननीय खन्ना जी के ऐसे दूरदृष्टि वाले कार्यों को पहचानते हुए माननीय खन्ना जी को 8वीं 9वीं बार जो है विधायक चुना गया है यहाँ से। मुझे आकर के यहाँ बहुत अच्छा लगा और साथ ही आज अटल जी की जन्म जयंती की पूर्व संध्या भी है, तो उस अवसर पर भी इस अटल जी के नाम पर बने हुए सभागार में उनकी स्मृति में ये कार्यक्रम हुआ, वो भी एक बहुत अच्छा कार्यक्रम हुआ। मैं आज फिर से माननीय अटल जी को अपनी पूरी विनम्र श्रद्धांजलि देता हूँ। ईश्वर उनकी आत्मा को शांति दे, इसके लिए प्रार्थना भी करता हूँ और माननीय खन्ना जी सहित सभी आयोजकों का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ।
सर एक सवाल ये है कि जीरो उत्सर्जन को लेकर पूरी दुनिया काम कर रही है, आपका मंत्रालय बहुत महत्वपूर्ण मंत्रालय नगर विकास है, तो आपके नगर विकास मंत्रालय का जीरो उत्सर्जन को लेकर पूरे उत्तर प्रदेश में क्या भूमिका रहने वाली है?
मंत्री जी, आपके विभाग की बहुत महत्वपूर्ण योजना जो चल रही है वर्तमान में, क्या उसको आगे बढ़ाया जाएगा?
जीरो उत्सर्जन अगर आप ऊर्जा की दृष्टि से पूछ रहे हैं, कार्बन की दृष्टि से पूछ रहे हैं, तो हमारा नेट जीरो का लक्ष्य है जो माननीय प्रधानमंत्री जी ने पूरे देश को 2047 तक का दिया हुआ है। उसमें हम लोग उत्तर प्रदेश में रिन्यूएबल एनर्जी के मार्फत एनर्जी का मिक्स बढ़ाने का, सोलर एनर्जी का, बायोफ्यूल का, इन सब की हमारी पिछली साल पॉलिसी हम लेकर के आए थे, एक साल हो गया उस पॉलिसी को आए हुए, और उसके तहत हमारा हज़ारों करोड़ रुपए का, लाखों करोड़ रुपए का बल्कि इन्वेस्टमेंट हुआ है और इस समय लगभग 7000 मेगावाट सोलर एनर्जी पैदा करने की हम लोग पाइपलाइन में हैं। हमारी योजनाएं धरातल पे उतर रही हैं। साथ ही बायोफ्यूल की बहुत सारी योजनाएं धरातल पे उतर रही हैं। हमने रूफटॉप सोलर का भी इंतजाम करके रखा है, लोगों को हम उसकी सहायता दे रहे हैं, सब्सिडी दे रहे हैं। लगभग 300 मेगावाट से ऊपर रूफटॉप सोलर भी हमारा लग चुका है। किसानों को के पंपों को हम सोलराइज करने की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं और साथ में जो सौर ऊर्जा उत्पादित होती है दिन में, शायद कई बार ऐसा होता है कि दिन में उसकी खपत नहीं हो पाती है, तो उसका स्टोरेज कहाँ किया जाए, उसके लिए पंप स्टोरेज की प्रोजेक्ट्स को भी हमने मंजूरी दिया है। लगभग 12,000 मेगावाट की पंप स्टोरेज की प्रोजेक्ट भी हमारे यहाँ लग रही हैं। तो इस प्रकार हम नेट जीरो इमिशन जिसको कहते हैं, जिसकी आप बात कर रहे हैं, उसकी दिशा में हम आगे बढ़ रहे हैं और मिक्स करते हुए साथ ही हम तापीय ऊर्जा को भी बढ़ाने के उसमें रास्ते पे जा रहे हैं। ओबरा में हमने नया प्लांट का हमने शिलान्यास करने की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं। इस प्रकार तापीय ऊर्जा और सौर ऊर्जा, बायोफ्यूल एनर्जी, इन सभी का मिश्रण करते हुए हम नेट जीरो के लक्ष्य को हासिल करेंगे।
सर, ओटीएस के।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।